नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है कि पिछले कुछ समय से विश्व भर में मिस्टीरियस आउटब्रेक देखने को मिल रहा है which is related to hepatitis B. जी हाँ, हेपेटाइटिस बी के बारे में I am sure आपने सुना होगा, मैं आपको वीडियो में भी बताऊंगा। लेकिन इससे रिलेटेड कई सारे आउटब्रेक जो हैं वो बच्चों के अंदर देखने को मिले हैं विश्व भर में, लेकिन अभी तक ये Asia में नहीं देखा गया था। फाइनली ये अब Asia में भी एंटर कर गया है। तो इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है और क्या कारण है जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो हेपेटाइटिस बी का शिकार बन रहे हैं। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है आपको, आपके पास दो दिन का मौका है। अगर आप यूपीएससी का कोर्स लेना चाहते हैं बहुत ही कम दाम पर, just double nine double nine with double validity, तो आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित फ्लैश। ये आप हमारे ऐप पर जाइए या फिर वेबसाइट पर जाइए, वहां पर आप इस्तेमाल करके इसका फायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं अभी एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम इसके बारे में चर्चा क्यों करें। देखिए, एक series of unexplained cases of hepatitis B, मतलब हेपेटाइटिस बी ये डिजीज हो रहा है बच्चों में, ये तो हमें दिख रहा है, लेकिन वो किस वजह से हो रहा है वो पता नहीं चल रहा है। अक्रॉस द वर्ल्ड कई सारे देश जैसे कि यूएस हो गया, यूके हो गया, वहां पर मिस्टीरियस केसेस देखे गए हैं कई बच्चों में, जो कि पाया गया है कि वो हेपेटाइटिस बी का शिकार हो गए हैं। और जनवरी से लेकर अभी तक यहां पर आप देखोगे तो करीब 169 बच्चों में ये जो हेपेटाइटिस बी है वो हो चुका है। और इसी की वजह से डॉक्टर्स जो हैं वो कॉन्स्टेंटली उनको बोला जा रहा है कि आप मॉनिटर करिए, हेल्थ अथॉरिटीज को बोला जा रहा है मॉनिटर करिए कि आखिरकार कारण क्या है इसका कि हेपेटाइटिस बी देखने को मिल रहा है। क्वेश्चन यहां पर सबसे पहले आपके मन में यह आएगा कि हेपेटाइटिस बी है क्या। देखो, ये हेपेटाइटिस बी एक प्रकार का इंफेक्शन है जो कि डायरेक्टली इंपैक्ट करता है लिवर को, लिवर को अफेक्ट करता है और इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजना जिसको कहते हैं ना, लिवर इन्फ्लेमेशन, वो देखने को मिलता है। ये हेपेटाइटिस बी वायरस है, इसको एच बी वी भी कहा जाता है। और ये बेसिकली जो ब्लड हो गया, सीमन हो गया या फिर आपके बॉडी का कोई दूसरा फ्लूइड हो गया, उसके माध्यम से ये स्प्रेड होता है, फैलता है। ऑल्दो इसको प्रोटेक्ट किया जाता है, I am sure कि आप सभी लोगों ने बचपन में भी यहाँ पर जो हेपेटाइटिस बी का टीका है वो लिया होगा, वैक्सीनेशन। इनफैक्ट जैसे ही बच्चे का जन्म होता है सबसे पहले जो टीका है, वैक्सीन है, वो हेपेटाइटिस बी का दिया जाता है। लेकिन जब ये, ये जो डिजीज जो है हेपेटाइटिस बी, जब ये छोटे समय में होता है, अक्यूट होता है, तो उस समय उतना ट्रीटमेंट की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन कई बार ये सीरियस भी हो जाता है, जिसकी वजह से जो ऑर्गन्स हैं जैसे लिवर फेलियर हो गया, इनफैक्ट कैंसर भी हो सकता है हेपेटाइटिस बी की वजह से। तो ये आपको ध्यान रखना है। मोस्ट कॉमन सिम्टम्स अगर आप देखोगे हेपेटाइटिस बी का, वो है जॉन्डिस, फीवर हो गया, फटीक हो गया, वॉमिटिंग, लॉस ऑफ एपेटाइट, इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। और काफी फेयर चांस है इसमें कि अगर जिस दिन से आपको ये वायरस हुआ, मतलब बॉडी में एंटर किया, तो उस, उसके एक महीने से लेकर छह महीने के बीच में आपको पता भी शायद नहीं चलेगा, इसके बारे में हम जान भी नहीं पाते हैं, और अचानक से ही हमारे बॉडी में जो है सिम्टम्स सामने निकल कर आता है। तो ये जो लेटेस्ट आउटब्रेक हो रहा है बच्चों में, ध्यान रखिएगा ये बच्चों की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आई और उसके अंदर उन्होंने यही बताया 169 केसेस देखने को मिला है विश्व भर में। और ये आप देख सकते हैं यूनाइटेड किंगडम में, 114 केस हो गया, स्पेन में 13 केस, इसराइल में 12 केस देखने को मिला है। बहुत सारे जगह आपको देखने को ये मिलेगा। और जैसा मैंने बताया कि लेटेस्ट खबर आई है कि Asia में भी अब स्प्रेड हो रहा है, जैसे जापान में एक केस देखने को मिला है, कनाडा में भी ये केस आ चुका है। तो ये लगातार फैलता जा रहा है और मोस्ट केसेस बताया जा रहा है कि एक महीने के बच्चे से लेकर 16 साल तक के बच्चे के उम्र के बच्चों में ये जो पूरा हेपेटाइटिस बी है वो देखने को मिला है। जिस इस 169 केसेस की हम बात करें तो 17 बच्चों को यहां पर लीवर ट्रांसप्लांट की आवश्यकता पड़ गई थी। सोच के देखिए, इतना ज्यादा ये भयावह हो जाता है और इसमें से एक बच्चे की मृत्यु भी हो चुकी है, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट में ऐसा बताया गया है। और मोस्ट केसेस अगर आप देखोगे ना, वो अक्यूट हेपेटाइटिस से रिलेटेड है, मतलब शॉर्ट टर्म के लिए होता है और लीवर इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूज जाता है बेसिकली। और डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट में यही कहा गया है कि ज़्यादातर केसेस में जो सिम्टम्स हैं उसमें एब्डोमिनल पेन हो गया, डायरिया हो गया, वॉमिटिंग हो गया, ये बच्चों में देखने को मिला है। अब जाहिर सी बात है कि इससे कंसर्न क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि हेपेटाइटिस बी तो पहले से है। देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं ये मिस्टीरियस क्यों है, इसको आप समझो पहले। देखो हेपेटाइटिस जो है वो कई प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। हेपेटाइटिस ए हो गया, hepatitis B, C, D, E, इसमें जो सबसे खतरनाक होता है हेपेटाइटिस बी होता है, ठीक है, यहां तक तो हमें समझ में आ गया। लेकिन ये वाला, मतलब ये जो बच्चों को संक्रमित हो रहा है हेपेटाइटिस जो है वो हेपेटाइटिस बी तो है, लेकिन ये अभी प्रेजेंट में जो हेपेटाइटिस के वायरसेस हैं उससे रिलेटेड देखने को नहीं मिल रहा है। आप समझो मैं क्या कह रहा हूं, मतलब जो प्रेजेंट में वायरस का स्ट्रक्चर है, ये जो hepatitis A B C D E होता है, ये प्रेजेंट का ये जो वायरस है उससे ये रिलेटेड नहीं हो रहा है, ये अभी लिंक नहीं बैठा पाए हैं डॉक्टर्स जो भी ये केस पाए गया है, ठीक है। इंस्टेड यहां पर यह बताया जा रहा है कि ये Adenovirus से रिलेटेड है। मैं आपको आगे बताऊंगा। Adenovirus बेसिकली जो कॉमन कोल्ड वगैरह होता है ना, सर्दी जुकाम हो जाती है आपको, वो Adenovirus की वजह से होता है, ठीक है। इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। जैसे ये ये कोरोना हो गया, ठीक है, और ये लेफ्ट साइड में जो आप देख रहे हो ग्रीन कलर का, ये ऐसा कुछ Adenovirus का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। इनफैक्ट मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, जो कोविशील्ड है, जैसे कोवैक्सीन है जो हमारा भारत बायोटेक का, वो तो पूरा Coronavirus से मिलकर बना है, राइट, उसी को डेड फॉर्म में बना बनाया गया वैक्सीन को इसका यूज करके। लेकिन ये जो कोविशील्ड है ना, ये इसी का Adenovirus का इस्तेमाल करके वैक्सीन बनाई गई है। तो यहां पर कंसर्न ये है कि प्रेजेंट में जो हेपेटाइटिस बी का जो डिजीज है, हेपेटाइटिस के जितने भी हैं, उससे ये देखने को नहीं मिल रहा है, डायरेक्टली लिंक नहीं मिल रहा है। तो Adenovirus इनफैक्ट 74 केसेस में, 169 में से 74 केसेस में Adenovirus यहां पर पाया गया है। जो पब्लिक हेल्थ स्कॉटलैंड के डायरेक्टर हैं उन्होंने यही कहा कि ब्रिटेन के अंदर 77% बच्चे Adenovirus से पॉजिटिव पाए गए हैं। नेदरलैंड के अंदर भी कुछ वैसा ही सिचुएशन देखने को मिलेगा। यूएस के अंदर भी इस तरह के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और यहाँ पर सभी को डायरेक्ट यही किया गया है, बोला गया है कि हेपेटाइटिस का कोई भी अगर चांसेस आता है बच्चों में तो आप उसको अच्छे से टेस्ट करिए, उसके जानने की कोशिश करिए, ताकि एटलीस्ट पहले हमें पता तो चले कि एग्जैक्ट हो क्यों रहा है, क्योंकि अभी तक पता नहीं चल पाया है कि ये जो हेपेटाइटिस बी हुआ है बच्चों में, 169 बच्चों में, उसका मेन कारण क्या है, क्योंकि प्रेजेंट में जो हेपेटाइटिस बी के वायरसेस हैं ये उससे रिलेटेड नहीं है। तो यहां पर एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि कुछ चीजों को रूल आउट कर दिया गया है। जैसे कि यहां पर डब्ल्यू एच ओ ने यह कहा है कि कि ट्रैवल एक्सपोजर जो होता है, इंटरनेशनल ट्रैवल होता है, वो फैक्टर यहाँ पर नहीं है। दूसरा यहाँ पर बोला गया है कि पैरासीटामॉल, कई बार ये होता है ना बुखार वगैरह हो जाती है या फिर कोविड के दौरान पैरासीटामॉल लिया जा रहा है तो उसके ओवरडोज की वजह से लीवर फेलियर हो सकता है, वो भी इससे रिलेटेड नहीं है। यहाँ पर इनफैक्ट ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि क्या बच्चों को जो कोविड वैक्सीन दी जा रही है क्या उसकी वजह से ये हो, हो रहा है कि इसको भी रूल आउट कर दिया गया, क्योंकि ज्यादातर बच्चों को तो अभी वैक्सीन दी नहीं गई है, वो एलिजिबल नहीं है ज्यादातर विश्व में। भारत के अंदर अब धीरे धीरे चीजें स्टार्ट की जा रही हैं बच्चों को वैक्सीन के लिए, तो ये काफी ज्यादा मिस्टीरियस होता जा रहा है। अब यहां पर क्वेश्चन ये है कि ये जो बताया जा रहा है अभी प्रेजेंट में कि ये एडेनो वायरस से रिलेटेड है, तो एडेनो वायरस कैसे हेपेटाइटिस बी कर रहा है वो मैं आपको थोड़ा बताता हूं। देखो एडेनो वायरस पहले याद रखिएगा कि ये कॉमनली कॉज जो कोल्ड है ना, फ्लू होता है, जो सीजनल फ्लू होता है, वो बेसिकली एडेनो वायरस की वजह से होता है and it basically spread from one person to another through close contact. आप किसी के क्लोज कॉन्टैक्ट में आओगे, स्नीज करोगे, कफ करोगे तो यहां पर हो जाएगा। एडेनो वायरस ध्यान रखिएगा ये 50 से ज्यादा प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे, मोर देन 50 टाइप्स एडेनो वायरस। लेकिन इसके अंदर जो टाइप 41 है इसकी वजह से बताया जाता है कि डायरिया होता है, वॉमिटिंग होता है, फीवर होता है, और यही आपका सिम्टम्स पाया गया है जो अभी के बच्चों को हेपेटाइटिस बी हो रहा है ना, 169 बच्चों को, वो यही सिम्टम्स बताया गया है। तो हो सकता है कि ये जो एडेनो वायरस टाइप 41 है उसकी वजह से यहां पर बच्चों को जो है हेपेटाइटिस हो रहा है। तो डब्ल्यू एच ओ ने यह कहा है कि जो बच्चे इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, मतलब कि जिनके अंदर इम्यूनिटी नहीं है, उनको ये ज़्यादातर हो रहा है। अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी है, बच्चों की हेल्दी हेल्दी शरीर है, तो यहाँ पर उनको टाइप 41 का जो एडेनो वायरस है वो नहीं होगा। तो देखना होगा आगे चलकर एग्जैक्टली क्या निकल कर आता है। बट आई होप कि अभी जो भी कुछ चर्चा चल रही थी इसके बारे में, हेपेटाइटिस, Mysterious Hepatitis outbreak के बारे में, वो सब कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि हम डिजीज की बात करें, क्या बता सकते हो, ये बहुत कंफ्यूजिंग होता है कई बार, आप में से कई लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन मलेरिया जो है, क्या बता सकते हो ये कौन से ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है? बैक्टीरिया की वजह से होता है, फंगस, प्रोटोजोआ या फिर वायरस की वजह से? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, एक बहुत ही अच्छा मौका है, यूज this code Ankit flash, और आपको डायरेक्टली ये जो कोर्स है वो डबल नाइन डबल नाइन का मिलेगा और डबल वैलिडिटी के साथ मिलेगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.